Good morning students, I am Dr. Sarita Khandelwal from Chemistry Department of JDB Government Girls College Kota. Student, आज हम M S C final semester उसकी स्पेक्ट्रोस्कोपी पेपर की फर्स्ट यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें कि हमारे को दो मेन स्पेक्ट्रोस्कोपी की स्टडी करनी है, UV spectroscopy and IR spectroscopy. बच्चों, आपका एक पूरा Paper-Spectroscopy रखा गया है क्योंकि अब आप एमएससी फाइनल ईयर में हैं और आगे आप में से काफ़ी स्टूडेंट रिसर्च को परस्यू करेंगे और रिसर्च में स्पेक्ट्रोस्कोपी का सबसे इम्पॉर्टेंट योगदान होता है, क्योंकि आप रिसर्च में कोई भी नया कंपाउंड बना रहे हैं, वो बना है कि नहीं बना है, उसकी जो स्टडी की जाती है वो स्पेक्ट्रोस्कोपी की सहायता से की जाती है। जब आप रिसर्च स्टार्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि नए कंपाउंड की स्टडी करने के लिए हम UV, IR, one H N M R, thirteen C N M R, mass spectroscopy, इन सारी स्पेक्ट्रोस्कोपी टेक्निक्स की हेल्प लेते हैं और हम डिसाइड करते हैं कि जो हमने प्रोटोकॉल यूज़ किया है उसके अकॉर्डिंग हमारा जो डिज़ायर्ड प्रोडक्ट है वो बना या नहीं बना। इसीलिए स्पेक्ट्रोस्कोपी की काफ़ी इम्पोर्टेंस है और आपका एक पूरा Paper-Spectroscopy रखा गया है। इस पेपर में फर्स्ट यूनिट में आपकी यूवी व आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी है, फिर सेकंड यूनिट में आपकी वन एच एन एम आर है, फिर थर्टीन सी एन एम आर है, फिर मास स्पेक्ट्रोस्कोपी है और लास्ट यूनिट में आपको कंबाइंड प्रॉब्लम दी जाएगी। जैसे कि आपको कोई कंपाउंड दे दिया, उसका आप, आपको पहचानना है, उसका आपको आईआर करेक्टराइजेशन दे दिया, यूवी करेक्टराइजेशन दे दिया, one H thirteen C characterization दे दिया, मास दे दिया और कुछ केमिकल रिएक्शंस दे दी, उसके आधार पे आपको पहचानना है कि जो अननोन कंपाउंड्स है वो क्या है। तो ये बात तो आपको समझ में आई कि एक पूरा Paper-Spectroscopy का रखने का कारण क्या है एमएससी फाइनल ईयर में, क्योंकि ये आगे काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है in the field of research. इसके अलावा जैसे आप नेट वगैरह या कोई अच्छे लेवल के कंपटीशन एग्ज़ाम्स देते हैं तो स्पेक्ट्रोस्कोपी जो पेपर है उससे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऑब्जेक्टिव में तो जो आप कंसेप्ट पढ़ते जा रहे हैं उससे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं और सब्जेक्टिव के क्वेश्चंस आपका जो लास्ट यूनिट दिया गया है कंबाइंड प्रॉब्लम उसमें से दिए जाते हैं। तो ये रिसर्च की दृष्टि से भी इम्पॉर्टेंट है और जो कंपटीशन एग्ज़ाम अब आप आगे एमएससी के बाद परस्यू करेंगे, चाहे कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम हो पीएचडी का, चाहे कोई कंपटीशन एग्ज़ाम हो केमिस्ट्री का, उन सब में जो स्पेक्ट्रोस्कोपी है उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है और उससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी जो पूरा पेपर है उसे आपको बहुत अच्छे से समझने की आवश्यकता है। और आपका एक जो प्रैक्टिकल होता है उसमें भी इसका काफ़ी रोल है। आपको प्रैक्टिकल्स भी कराए जाएंगे जिसमें कि आपको one H thirteen C mass spectra characterization के आधार पे अननोन कंपाउंड्स पहचानना है।
तो ये तो मैंने आपको बताई कि स्पेक्ट्रोस्कोपी की क्या इम्पोर्टेंस है। अब बात ये आती है कि स्पेक्ट्रोस्कोपी की इम्पोर्टेंस आपने देख ली कि रिसर्च कंपटीशन आपका अभी जो पूरा पे, थ्योरेटिकल पेपर है, इन सब में स्पेक्ट्रोस्कोपी पेपर की इम्पोर्टेंस है। लेकिन स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है, ये इसका बेसिक एक इंट्रोडक्शन मैं देना चाहूँगी। वैसे बच्चों, आपने जो बीएससी सेकेंड ईयर है उसमें स्पेक्ट्रोस्कोपी का इंट्रोडक्शन आपने पढ़ा था, वहाँ पे आपको इंट्रोडक्शन था और यूवी और आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी आपने पहले भी बीएससी सेकेंड ईयर की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ी है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको थोड़ा बहुत इसका इंट्रोडक्शन तो पता ही होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको इसको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आपको मैं समझा देती हूँ कि स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है। Spectroscopy deals with the transition induced in a chemical species by its interaction with the photons of electromagnetic radiations. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के फोटोन का अगर किसी केमिकल स्पीशीज से इंटरेक्शन होता है और उसमें अगर उस केमिकल स्पीशीज में अगर कुछ ट्रांजिशन होता है तो उसे उसकी उन ट्रांजिशन की स्टडीज़ को स्पेक्ट्रोस्कोपी कहते हैं। तो पहली जो चीज़ काम में आ रही है वो स्पेक्ट्रोस्कोपी में है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। I hope बच्चों आपको पता होगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस क्या होते हैं, जिसमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर और वेव की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर वाइब्रेट करते हैं, उन्हें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस कहते हैं। जब हम किसी भी केमिकल पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की बौछार करते हैं, ठीक है, और अगर उनमें जो होने वाले ट्रांजिशंस हैं उनके लिए जो रिक्वायर्ड एनर्जी है वो इंसिडेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की एनर्जी से मैच कर जाती है, तो उस केमिकल स्पीशीज़ में कुछ ट्रांजिशंस होने लगते हैं। ये ट्रांजिशंस होते हैं वो उस इस केमिकल स्पीशीज़ के लिए करेक्टराइज होते हैं, मतलब हर स्पीशीज़ अलग तरह का ट्रांजिशन देगी या अलग पोजीशन पे ट्रांजिशन देगी। तो इसकी फिर हम स्टडी करते हैं और हम उस केमिकल स्पीशीज़ की स्ट्रक्चर को पता लगाने की कोशिश करते हैं। तो ये पूरी जो ब्रांच होती है वो स्पेक्ट्रोस्कोपी कहलाती है। ठीक है बच्चों, आई बात समझ में स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है? तो आपको ये बात समझ में आई कि स्पेक्ट्रोस्कोपी की मेनली जो ज़रूरत पड़ती है वो किसी भी केमिकल स्पीशीज़ की एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को पता लगाने के लिए। मैं शुरू से बात कर रही हूँ कि स्ट्रक्चर पता लगाने के लिए की जाती है, स्ट्रक्चर पता लगाने के लिए की जाती है। साथ ही to measure the difference between various molecular energy level, अगर वेरियस जो मॉलिक्यूलर एनर्जी लेवल है उनके बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है वो भी हम स्पेक्ट्रोस्कोपी से पता लगा सकते हैं, क्योंकि जो एनर्जी डिफरेंस है वो जितना डिफरेंस है उसी फ्रिक्वेंसी के रेडिएशन एब्जॉर्ब होते हैं। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी का बेसिकली दो काम है। Spectroscopic methods are generally used to measure the energy difference between various energy levels and to determine the atomic and molecular structure.
तो इनको डिटरमाइन करने के लिए स्पेक्ट्रोस्कोपी की आवश्यकता पड़ी। अब बच्चों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की वेव क्या होती है, सी का फार्मूला क्या होता है, वेवलेंथ का फार्मूला क्या होता है, वेव नंबर क्या होता है, I hope ये आपको पता होगा, और नहीं पता तो आप अपनी बीएससी सेकंड ईयर की जो प्री, अ, किताब है उसको एक बार ब्रीफली जल्दी से देख लें कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस का ब्रीफ इंट्रोडक्शन, जिसमें कि आप, अ, lambda, wave number, energy, photon क्या होते हैं, ये इनको आप देख लें। ये बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं जो आपने प्रीवियस क्लास में, या मैं कहूँ कि इलेवन ट्वेल्थ से आप लगातार पढ़ते जा रहे हैं, या quantum theory of electromagnetic radiations, उसकी, अ, यूनिट्स क्या होती है, वेव, वेवलेंथ, इनकी यूनिट्स क्या होती है, वो आप देख लें। अब ये तो हो गई कि क्या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस यूज़ आते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक ब्रीफली ये और बता देती हूँ कि जो मॉलिकुलर एनर्जी होती है वो वैसे तो तीन प्रकार की होती है, mainly translation energy, rotational energy, vibrational energy, चार प्रकार की होती है, और इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी। तो जो मॉलिकुलर एनर्जी होती है वो इन चार एनर्जी का टोटल होता है। ट्रांसलेशन एनर्जी, ट्रांसलेशन मूवमेंट में जो एनर्जी आती है उसे ट्रांसलेशन एनर्जी कहते हैं। रोटेशनल एनर्जी रोटेशन के दौरान, और वाइब्रेशनल एनर्जी वाइब्रेशन के दौरान, और इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स के मोशन से जो एसोसिएटेड होती है उसे इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी कहते हैं। अब ये तो हो गया कि किस तरह की एनर्जी एक मॉलिक्यूल से एसोसिएटेड हो सकती है। बच्चों ये मैं बेसिक बता रही हूँ जिससे कि आपको थोड़ी सी क्लियर हो जाए। तो हम जैसे विभिन्न प्रकार की ट्रांजी वो पढ़ेंगे स्पेक्ट्रोस्कोपी, तो हम देखेंगे कि किसी में हम वाइब्रेशनल एनर्जी की स्टडी कर रहे हैं, किसी में रोटेशनल एनर्जी की स्टडी कर रहे हैं, किसी में इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी की स्टडी कर रहे हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पर आपको ब्रीफ में बताया है कि मॉलिकुलर एनर्जी क्या होती है। अब हम एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देख लेते हैं टाइप्स ऑफ मॉलिकुलर स्पेक्ट्रोस्कोपी, जिसमें एक तो फर्स्ट है UV Spectroscopy जिसको हम स्टार्ट करेंगे, then है इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी जो मॉलिकुलर वाइब्रेशन से एसोसिएटेड होती है, फिर है माइक्रोवेव स्पेक्ट्री स्पेक्ट्रोस्कोपी जो प्योर रोटेशनल वाइब्रेशन से एसोसिएटेड होती है, अल्ट्रावायलेट और विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी ये एक ही स्पेक्ट्रोस्कोपी में पढ़ा जाता है यूवी और विजिबल रेडिएशन को। फिर आती है न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस या न्यूक्लियर कार्डोपोल रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी, फिर आता है इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी और फाइनली मास स्पेक्ट्रोस्कोपी। इसमें से आपके जो इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी है वो आपके कोर्स में नहीं है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं एक बेसिक इंट्रोडक्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी का देखने के बाद हम स्टार्ट करते हैं UV Spectroscopy.
Ultraviolet spectroscopy. बच्चों, आपको ये पता होना चाहिए कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं उसको वेवलेंथ या एनर्जीज के आधार पे बांटा जाता है। उसका आईआर रीजन होता है, यूवी रीजन होता है, विजिबल रीजन होता है, माइक्रोवेव रीजन होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी होती है, एक्सरे फ्रिक्वेंसीज होती है। तो इनको किसके आधार पे बांटा गया है? या तो मैं कहूँ वेवलेंथ के आधार पे या मैं कहूँ एनर्जी के आधार पे बांटा गया है। अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपी, अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपी में इलेक्ट्रो, ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है उसके यूवी और विजिबल रेड जो रीजन होती है उसकी स्टडी की जाती है। उसकी, उसकी बराबर की जो एनर्जी होती है वो मॉलिक्यूल्स को दी जाती है। तो अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपी में आपसे अगर कोई पूछे तो कौन से रीजन कवर होते हैं? यूवी और विजिबल रीजन कवर होते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बेसिक कंसेप्ट और इंस्ट्रूमेंटेशन की। Introduction. Ultraviolet spectroscopy deals with the measure of energy absorbed when electrons are promoted to higher energy level. बच्चों, मैंने अभी बात की थी मॉलिक्यूलर एनर्जी, उसमें मैंने एक नाम लिया था electronic energy. Electronic energy electrons के मोशन से एसोसिएटेड होती है और इलेक्ट्रॉन्स को जो अगर हमें मोशन कराना है, उनसे एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में हमें उन्हें पहुंचाना है, तो कौन सी एनर्जी की आवश्यकता होती है? यूवी विजिबल एनर्जी की आवश्यकता होती है। और इससे जो ट्रांजिशन होंगे वो किसके ट्रांजिशंस होंगे? इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांजिशंस। तो इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांजिशन की स्टडी जिस स्पेक्ट्रोस्कोपी में की जाती है उसे अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपी कहा जाता है। तो या मैं कहूँ कि इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस, उसकी स्टडी अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपी में की जाती है। और इसमें क्या किया जाता है, जो इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांजिशन होता है उसमें जो एनर्जी एब्जॉर्ब्ड हो रही है इंसिडेंट रेडिएशन से, उसकी स्टडी की जाती है, उसका मेजरमेंट किया जाता है और उसके आधार पे कंपाउंड्स को पहचानने की कोशिश की जाती है। तो UV Spectroscopy में किसकी स्टडी की जाती है? इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस की स्टडी की जाती है। जो अब ये तो स्टडी की जाती है बच्चों, सारी स्पेक्ट्रोस्कोपी में एक स्पेक्ट्रा मिलता है हमें, अगर सिंगल स्पेक्ट्रा हम इसे स्पेक्ट्रम कहते हैं। तो जो UV Spectroscopy में जो स्पेक्ट्रम मिलता है उसमें किस किस के बीच में प्लॉट बनाया जाता है? एक तो जो लाइट एब्जॉर्ब हुई उसके वेवलेंथ के बीच में वर्सेस the absorption intensity, कि कितनी इंटेंसिटी से वो एब्जॉर्ब हो रहे हैं, कितनी मात्रा में, इसे आप आगे डिटेल में पढ़ेंगे। एब्जॉर्प्शन इंटेंसिटी को एब्जॉर्बेंस या ट्रांसमिटेंस भी कहा जाता है। तो जो हमें पहले तो स्पेक्ट्रोस्कोपी, UV Spectroscopy क्या होती है हमने उसकी बात की, फिर हमने बात की कि यूवी स्पेक्ट्रम क्या होता है। तो वेवलेंथ और एब्जॉर्बेंस के बीच में जो प्लॉट बनता है उसे यूवी स्पेक्ट्रम कहा जाता है।
ठीक है, तो बच्चों ये तो हो गई कि प्लॉट कहलाता है। अब बच्चों ये जो एब्जॉर्बेंस है वो 10 से दस हज़ार के बीच में हो सकता है और इसे एप्सिलॉन के रूप में दिखाया जाता है UV Spectroscopy में। ठीक है, ये तो हमने बात कर ली कि UV Spectroscopy और स्पेक्ट्रम की बात। अब हम बात करते हैं मॉलिक्यूल्स में इलेक्ट्रॉनिक, वाइब्रेशनल और रोटेशनल तीन तरह के एनर्जी लेवल्स होते हैं। Each electronic levels within a molecule is associated with a number of vibrational levels with less energy separation. In each vibration level is turn is associated with a set of rotational levels with even less energy separation. बच्चों ये कहना चाहता है कि मॉलिक्यूल्स में इलेक्ट्रॉनिक, वाइब्रेशनल और रोटेशनल एनर्जी लेवल होते हैं। सबसे ज़्यादा एनर्जी डिफरेंस होता है वो इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल में होता है। ये देखिए आपका ई ज़ीरो एनर्जी लेवल है, ई वन एनर्जी लेवल है, तो इनके बीच का डिफरेंस हो गया इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल का डिफरेंस। अब ये, ये कह रहा है कि एक इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल में कई सारे वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल होते हैं। आप देखेंगे कि ई ज़ीरो में V one, V, V zero, V one, V two, तीन वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल बताए गए हैं और हर वाइब्रेशनल लेवल में भी कई सारे रोटेशनल एनर्जी लेवल होते हैं। देखिए इसमें कितने सारे रोटेशनल एनर्जी लेवल हैं। तो आप ये देखेंगे तो उस हिसाब से बता सकते हैं आप कि एक, अ, इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल में कई सारे वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल होते हैं और कई एक वाइब्रेशनल लेवल में कई सारे रोटेशनल एनर्जी लेवल होते हैं। अगर मैं इनके एनर्जी डिफरेंस की बात करूँ तो इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी लेवल में आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा डिफरेंस है, फिर वाइब्रेशन में उससे कम है, इतना डिफरेंस है, और रोटेशन में तो और भी कम है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है। तो सबसे ज़्यादा अगर एनर्जी की ज़रूरत है तो वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस के लिए चाहिए, आप खुद देख रहे हैं एनर्जी डिफरेंस सबसे ज़्यादा है, फिर वाइब्रेशन के लिए और फिर then rotation के लिए, अ, एनर्जी की आवश्यकता होती है। तो ये तो थी मॉलिक्यूलर एनर्जी लेवल की एक पिक्चर, आपको ये अच्छे से समझ में आ गई। तो बच्चों जो यूवी और विजिबल रीजन होता है उसकी जो एनर्जी लेवल, एनर्जी होती है वो इतनी होती है कि वो मॉलिक्यूल्स में इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस करवा सकती है। तो UV Spectroscopy में जो ट्रांजिशंस होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस होते हैं। अब आपको ये भी पता चल गया कि जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस होते हैं वो अकेले नहीं हो सकते, क्योंकि उससे कम एनर्जी हमें वाइब्रेशनल और रोटेशन ट्रांजिशन के लिए चाहिए होती है। तो जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन लेवल्स होते हैं वो अकेले नहीं होते हैं, ट्रांजिशंस अकेले नहीं होते हैं, उसके साथ वाइब्रेशनल और रोटेशन ट्रांजिशंस भी हो जाते हैं। लेकिन मेनली हम जो ट्रांजिशन UV Spectroscopy में जिनकी हम बात करेंगे वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस, अ, की बात करेंगे। तो UV Spectroscopy में ट्रांजिशंस होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस होते हैं, लेकिन साथ में वाइब्रेशनल और रोटेशन ट्रांजिशंस भी होते हैं। तो बच्चों, आज के लेक्चर में हमने बेसिक कंसेप्ट देख लिया स्पेक्ट्रोस्कोपी का और UV Spectroscopy का भी इंट्रोडक्शन देख लिया। अब नेक्स्ट जो पार्ट है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि स्पेक्ट्रोस्कोपी क्या होती है, उसकी अलग-अलग ब्रांच, अलग-अलग ट्रांजिशंस या अलग-अलग एनर्जी के आधार पे कैसे बनाई गई, और हमने Introduction of UV Spectroscopy देखा। Thank you so much students.